सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv पे इस समय चक्र। मैं हूं आपके साथ आप पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला। प्रतिदिन की तरह धर्म पे चर्चा होती है तो आज दसवीं श्राद्ध पर बन रहे हैं सात शुभ संयोग। पितरों के तर्पण से मिलेगी आपको स्थिर लक्ष्मी की जानकारी। कैसे मिलती है, कैसे होता है, इसका महत्व क्या है, कैसे किया जाता है, आज सारी चीज़ें जानेंगे। आइए जानते हैं। तो पितृपक्ष का दसवीं श्राद्ध 26 सितंबर दिन गुरुवार को है। इस साल दसवीं श्राद्ध के दिन सात शुभ संयोग बन रहे हैं। कौन-कौन से, जिसकी वजह से यह दिन और यह दिन और भी महत्वपूर्ण बन गया है। दसवीं श्राद्ध के अवसर पर परिधि योग, शिव योग, गुरु पुख योग, अमृत सिद्ध योग, सर्वार्थ सिद्ध योग बन रहे हैं। इसके अलावा उस दिन पुनर्वसु और पुख नक्षत्र का भी शुभ संयोग है। गुरु पुख योग से बिजनेस, निवेश, कोई शुभ कार्य, नया काम करना अच्छा माना जाता है। इस समय में आप सोना, आभूषण, अन्य कीमती वस्तुएं आदि खरीदते हैं तो वह अस्थायी रहता है। तिरुपति के अनुसार या पंडित ज्योतिषाचार्य के अनुसार मनोज कुमार शुक्ला से जानते हैं कि दशमी श्राद्ध पर सात शुभ संयोग कब से कब तक हैं, दशमी का क्या लाभ होता है और इसका किसका किसका इस दिन श्राद्ध करना चाहिए, यह सब हम जानते हैं। और दशमी श्राद्ध 26 सितंबर को है। अश्वनी माह के कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि को दसवीं श्राद्ध करते हैं। इस बार दसवीं तिथि का समय 26 सितंबर को दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट से है। दसवीं श्राद्ध में तर्पण किसका होता है? तो दसवीं श्राद्ध में उन पितरों का तर्पण हो और पिंडदान होता है या जिनका निधन किसी भी माह की दसवीं तिथि को हुआ होता है। और दसवीं श्राद्ध से लक्ष्मी जी को उन दसवीं तिथि को श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान आदि करते हैं, उनको स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। उनके धन संपत्ति और वैभव में वृद्धि होती है जो स्थिर होता है, उसमें कमी नहीं होती है। सात शुभ संयोग जो श्राद्ध में है, आइए जानते हैं। नंबर एक, सर्वार्थ सिद्ध योग। दसवीं श्राद्ध को पूरे दिन सर्वार्थ सिद्ध योग बन रहा है। इस शुभ योग इस शुभ योग है, इसमें आप सभी मांगलिक कार्य कर सकते हैं, उसमें सफलता प्राप्त होने की उम्मीद अधिक होती है। नंबर दो, अमृत सिद्ध योग। दसवीं श्राद्ध वाले दिन अमृत सिद्ध योग रात में ग्यारह बज के चौंतीस मिनट से लेकर के अगले दिन सुबह छह बज के बारह मिनट तक है। यह भी एक शुभ योग है। बात करते हैं तीसरी गुरु पुख योग की। तो दसवीं श्राद्ध के दिन गुरु पुख योग भी रात में ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट तक बन रहा है, जो अगले दिन सत्ताईस सितंबर को सुबह छह बजकर बारह मिनट तक रहेगा। नंबर चार, परिधि योग। यह योग प्रातः काल से लेकर रात ग्यारह बज के इकतालीस मिनट तक रहेगा। यह भी योग शुभ कार्यों के लिए ठीक मानते हैं। नंबर पाँच, शिव योग। दसवीं श्राद्ध वाले दिन शिव योग रात ग्यारह बज के इकतालीस मिनट से शुरू है, जो अगले दिन रात ग्यारह बज के चौंतीस मिनट तक रहेगा। नंबर छह, पुनर्वसु नक्षत्र। दसवीं तिथि को पुनर्वसु नक्षत्र प्रातः काल से लेकर रात्रि ग्यारह बज के चौंतीस मिनट तक है। बात करते हैं सातवें, तो पुख नक्षत्र। दसवीं श्राद्ध पर पुख नक्षत्र रात में ग्यारह बज के चौंतीस मिनट से लेकर के अट्ठाईस सितंबर को एक बज के बीस मिनट ए एम तक रहेगा। तो ये रही कुछ श्राद्ध से संबंधित जानकारियां। अब आइए आगे चलते हैं दैनिक पंचांग की तरफ। तो 26 नौ दो हजार चौबीस दिसंबर दो हजार इक्यासी साके उन्नीस सौ छियालीस नौवीं तिथि दिन में चार बज के पच्चीस मिनट तक रहेगी। पुनर्वसु नक्षत्र रात्र में तीन बज के सत्तावन मिनट तक रहेगा। गर तत्पश्चात वणिजकरण, अश्वनी मास, कृष्ण पक्ष, परिधि योग, गुरुवार, मिथुन राशि पे चंद्रमा रहेंगे। नौ बज के पचास मिनट के बाद चंद्रमा कर्क राशि पर आ जाएंगे। बात करता हूं ऋतु की, तो शरद ऋतु चल रहा है। अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट ए एम से लेकर के बारह बज के छत्तीस मिनट पी एम तक रहेगा। इस बीच आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। राहु काल की बात करूं तो एक बज के बयालीस मिनट से लेकर के तीन बज के बारह मिनट तक रहेगा। दिशाशूल की बात करूं तो दिशाशूल आज के दिन दक्षिण दिशा में यात्रा न करें क्योंकि दिशाशूल है। आइए अब आगे बढ़ते हैं दैनिक राशि की तरफ। तो सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि का स्वामी मंगल होता है। व्यवसाय में अपने कौशल का परिचय देंगे। उच्च अधिकारी आपकी पदोन्नति का विचार बना सकते हैं। घर में सुख और शांति का वातावरण रहेगा। सरकारी कर्मचारियों के लिए दिन काफी अनुकूल है। संतान के व्यवहार से आनंदित रहेंगे। बात करता हूं उपाय की। ग्यारह बार बजरंग बाण का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा।
आइए आगे चलते हैं वृषभ राशि की तरफ। तो वृषभ राशि का स्वामी शुक्र होता है। आज आप कुछ विशेष कार्यों को पूरा करने के प्रयास में लगे रहेंगे। वर्तमान मौसम के कारण एलर्जी हो सकती है। आपके दिनचर्या काफी व्यस्त रहेगी। भूमि संपत्ति को लेकर कोई निर्णय न लें। मित्रों और रिश्तेदारों के साथ संबंध मधुर रहेंगे। अपने व्यवहार को निखारने का प्रयास करें। बात करता हूं उपाय की, किसी गरीब व्यक्ति को धन का दान किया जाए तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं मिथुन राशि की तरफ। तो मिथुन राशि का स्वामी बुध होता है। पारिवारिक रिश्तों और मजबूत होंगे। छात्रों को मेहनत का बेहतरीन परिणाम मिलेगा। अनुभवी व्यक्तियों की सलाह का लाभ उठाएंगे। पति पत्नी के आपसी संबंध मधुर होंगे। विदेश में नौकरी कर प्रयास अगर कर रहे हैं तो सफलता आपको जरूर मिल सकती है। बात करता हूं उपाय की, एक मुट्ठी चावल को हरे रंग से रंगकर अपने सिर के ऊपर से सात बार घुमाकर पीपल के वृक्ष के नीचे डाला जाए तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं कर्क राशि की तरफ। तो कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा होता है। आज आप तनावपूर्ण स्थिति से अपने आप को दूर रखें। अत्यधिक कार्यभार के कारण थोड़ी परेशानी हो सकती है। छात्रों को पढ़ाई में अवरोध का सामना करना पड़ेगा। गृह उद्योगों में कार्यरत लोगों की आय बढ़ सकती है। आयात निर्यात की व्यवसाय में उत्तम लाभ मिल, लाभ मिलेगा। बात करता हूं उपाय की, ब्राह्मण को खीर खिलाकर यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं सिंह राशि की तरफ। तो सिंह राशि का स्वामी सूर्य होता है। आपके भीतर आत्मविश्वास और ऊर्जा का संचार होगा। परिवार में आपके विचारों के अनुसार माहौल रहेगा। बड़े भाइयों के साथ आपके संबंध प्रगाढ़ होंगे। लव लाइफ की बात करूं तो काफ़ी आनंददायक रहेगी। नई योजनाओं में अपना धन का निवेश कर सकते हैं। तो बात करता हूं उपाय की, जल में रोली डालकर सूर्य भगवान को जल अर्पण करें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं कन्या राशि की तरफ। तो कन्या राशि का स्वामी बुध होता है। आज अपने मन की आवाज़ सुने और वैसा ही करें। युवाओं के मन में नए व्यवसाय को लेकर उत्साह रहेगा। वरिष्ठ सदस्यों की सलाह पर अमल अवश्य करें। अपने व्यवहार में संयम अवश्य रखें। शेयर मार्केट में किया गया निवेश लाभकारी सिद्ध हो सकता है। तो बात करता हूं उपाय की, घर से निकलते समय केसर का तिलक लगाकर यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा।
आइए अब आगे बढ़ते हैं तुला राशि की तरफ। तो तुला राशि का स्वामी शुक्र होता है। विवादित मुद्दों को हल करने के लिए उत्तम समय है। माता पिता का आपका उत्साह वर्धन करेंगे। मेहनत के बल पर काम में सफलता मिलेगी। बच्चों की सहायता से गर्व की अनुभूति होगी। आपके सिद्धांतों की प्रशंसा होगी। बात करता हूं उपाय की, सुगंधित इत्र या सेंट का उपयोग करें। पवित्र बने रहें। माँ लक्ष्मी जी की उपासना करें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं वृश्चिक राशि की तरफ। तो वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल होता है। आज जोड़ों में दर्द की शिकायत हो सकती है। आपके अनुमान से अधिक काम करना आपको पड़ सकता है। ऐसे लोगों से सावधान रहें जो आपको गलत सलाह देते हैं। राजनीति वाले मुद्दों से दूरी बनाकर रखें। आहार में शुद्धता का ध्यान रखें। बात करता हूं उपाय की, चमेली के तेल में सिंदूर मिलाकर हनुमान जी की मूर्ति में लेप करें और दो लड्डू चढ़ाकर ग्यारह बार बजरंग बाण का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं धनुराशि की तरफ। तो धनुराशि का स्वामी गुरु होता है। नई तकनीकी का प्रयोग सीख सकते हैं। पैतृक व्यवसाय में विस्तार करने के योग बन रहे हैं। विद्यार्थियों के दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। शुभ कार्यों में आपको धन खर्च करना चाहिए। समाज में आपकी प्रसिद्धि बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा। तो बात करता हूं उपाय की, गाय को गुड़ चना हल्दी खिलाकर और गाय की सेवा करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं मकर राशि की तरफ। तो मकर राशि का स्वामी शनि होता है। गृहस्थ जीवन का भरपूर आनंद लेंगे। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्र अध्ययन में अच्छी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। जीवन साथी और परिजनों की सलाह आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है। किसी रिश्तेदार के साथ आप गंभीर विषयों पर चर्चा करेंगे। बात करता हूं उपाय की, जल में काला तिल डालकर पीपल की जड़ में अगर चढ़ाएं तो आपका दिन शुभ होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं कुंभ राशि की तरफ। तो कुंभ राशि का स्वामी शनि होता है। यात्राओं का भरपूर आनंद लेंगे। दोस्तों के साथ प्रसन्नता के पलों का आनंद उठाएंगे। कार्य क्षेत्र के सहकर्मी आपकी प्रशंसा करेंगे। धार्मिक क्रियाकलापों में आपका मन लगेगा। वैवाहिक जीवन काफी सुखद रहेगा। तो बात करता हूं उपाय की, सुंदर कांड का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा।
आइए अब आगे बढ़ते हैं मीन राशि की तरफ। तो मीन राशि का स्वामी गुरु होता है। आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। घर में अशांति का माहौल रहेगा। अनुभवी व्यक्तियों से सलाह लेकर काम करना उचित होगा। परिजनों के साथ अपने संबंध अच्छे रखें। महिलाओं को गृह कार्यों में कुछ बोरियत सी महसूस होगी। पुरानी बातों के कारण तनाव उत्पन्न हो सकता है। बात करता हूं उपाय की। श्री विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। तो कुछ धर्म के विषय में हमने जाना और दैनिक पंचांग के विषय में, दैनिक राशि के विषय में जाना। वाणी को विराम देने के पहले एक बार प्रभु का स्मरण हो जाए, फिर वाणी को विराम देते हैं। नारायण नारायण श्रीमन्नारायण नारायण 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 भजमन नारायण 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 श्रीमन्नारायण नारायण नारायण। आप सभी prime tv के दर्शकों को पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला का हार्दिक नमस्कार।